हाय गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो? मैं आपका अपना लाडला, छोटा सा, प्यारा सा, नन्हा सा डॉक्टर DR NAVNEET KALRA। घर से वीडियो बनाने का शाम का समय, बारिश हो रही है और टॉपिक एक ऐसा है कि जो आ, मैं खुद एक्सपीरियंस किया है इस टॉपिक को और दिल से बना रहा हूँ कि बड़े सारे लोग कंप्लेन करते हैं और मुझे लगता है कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम आज की डेट में अगर जो मैं देखता हूँ जिसके लिए इंसान हर रोज़ दवा खा रहा है वो है एसिडिटी। पेट में जी एसिड बनता है, जलन होती है, खट्टे डकार आते हैं, भूख नहीं लगती, खाना खाने के बाद पेट लगता है भारी भारी सा है। डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर एसिडिटी की दवाई लिख देता है और जब तक आप दवाई खाते हैं तब तक थोड़ा बहुत आराम आ जाता है, उसके बाद फिर वही शुरू, फिर आप डॉक्टर के पास जाते हैं, जब बिल्कुल नहीं ठीक होते फिर डॉक्टर बोलता है भाई एंडोस्कोपी करा लो, है ना, अल्ट्रासाउंड करा लो। फिर आप अल्ट्रासाउंड कराते हैं, एंडोस्कोपी कराते हैं तो पता चलता है पेट में सूजन है और एक एच पाइलोरी नाम का एक बैक्टीरिया है, इसके, इसका कोर्स करना पड़ेगा। अब वो उसकी दवाई इतनी स्ट्रांग होती है भाई साहब, चौदह पंद्रह दिन का आपने कोर्स करा, उसके बाद थोड़े दिन आराम मिलता है, फिर वही कहानी। फिर पेशेंट परेशान कि यार कोर्स भी कर लिया, सब कुछ कर लिया, एंडोस्कोपी भी हो गई, पेशेंट फिर भी ठीक नहीं है। मेरा अपना एक्सपीरियंस क्या कहता है ये बताने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस कुछ और ही कहता है, जिसकी वजह से मैं अगर जो देखा है तो मुझे सबसे बड़ा कारण एसिडिटी का। अच्छा, आपने कोई दे, देखा होगा कुछ लोगों को कि सब कुछ खा लेते हैं, सब कुछ खा जाते हैं, उनको कुछ भी नहीं होता। और जिनको एसिडिटी होती है वो पानी भी पी लें थोड़ा सा ज़्यादा, उनको एसिड बनना शुरू हो जाता है। वो कुछ भी खाएं, वो कहते हैं सर कुछ भी खा लें, हमें तो एसिडिटी शुरू हो जाती है। ऐसा क्या है यार, एक इंसान को कुछ भी नहीं हो रहा, सब कुछ खाने के बाद वो कचौड़ी कचौड़ियाँ भी खा रहा है, सब कुछ खा रहा है, वो आराम से खा रहा है, और आपको थोड़ा सा खाने में भी प्रॉब्लम हो रही है। मेरा ये मानना है कि कहीं ना कहीं इस सब का रिलेशन आपके दिमाग से, आपके स्ट्रेस लेवल से आ, बना हुआ है, क्योंकि ये मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है कि इन पेशेंट्स को यहाँ पे एंडोस्कोपी में ये आ गया, वो आ गया, फलाना आ गया, सब कुछ करके देख लिया, नहीं पेशेंट ठीक होते हैं। आप उनका स्ट्रेस लेवल ठीक कर दो, आप उनको कुछ ऐसा करने पे मजबूर, देखो डाइट का तो बहुत बड़ा रोल है, नो डाउट, आप बाहर का खाओगे, स्पाइसी खाओगे, है ना, तो प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन नॉर्मल खाना खाने से भी एसिडिटी हो रही है, नॉर्मल जरा सा भी कुछ खाते हैं प्रॉब्लम शुरू होती है, बिना दवाई खाए काम नहीं चलता, जिस दिन होती है उस दिन फिर दवाई खाओ।
मैंने ये नोट किया कि इन लोगों का स्ट्रेस लेवल बहुत बड़ा होता है, इनको ये पता नहीं होती ये बात, इन पेशेंट्स को ये बात पता नहीं होती है कि स्ट्रेस लेवल इतना बड़ा हुआ कि वो हमारे अंदर ये फिजिकल सिम्टम प्रोड्यूस कर रहा है। स्ट्रेस एक ऐसी चीज़ है कि वो आपकी बॉडी में कई तरह के सिम्टम प्रोड्यूस कर सकता है। जैसे कि कई लोगों को अब आप देखोगे कि हेडेक होने लग जाता है, स्ट्रेस हुआ तो हेडेक हो गया, बॉडी एक होना शुरू हो जाता है। कईयों को आ, कुछ और तरह के सिम्टम आने शुरू हो जाते हैं, कईयों के सिर्फ ब्रेन पे असर करता है कि डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है, लेकिन कुछ लोगों को साइकोसोमेटिक सिम्टम आते हैं जो उनको पता ही नहीं होते कि ये इसका कारण मेरा स्ट्रेस लेवल है भाई, उनको नहीं पता, क्योंकि ये कोई कैसे सोच सकता है कि मेरी एसिडिटी इतनी ज़्यादा जो हो रही है वो स्ट्रेस की वजह से हो रही है। मैं क्यों कह रहा हूँ, मैं इस बात पे काफ़ी मतलब मुझे लगता है 80% केसेस में ऐसा मैंने देखा कि जहाँ पे मैंने स्ट्रेस की दवाइयाँ दी, उनको स्ट्रेस रिलीवर दिए और पेशेंट की थोड़ी काउंसलिंग करी और थोड़ा सा ट्रीटमेंट मॉडिफाई करा, थोड़ा डाइट समझाई, पेशेंट ठीक हो गए, बिल्कुल ठीक हो गए। ठीक है, मैं ये भी मानता हूँ कि स्ट्रेस कई लोगों का नहीं ठीक होता ज़िंदगी भर, वो फिर रिलैप्स कर जाता है, लेकिन जो हम मेडिसिन एसिडिटी की खाते हैं, ppi खाते हैं, उनके बहुत साइड इफेक्ट हैं। अगर हम दो महीने से लगातार लंबी खाते जाएं तो साइड इफेक्ट होते हैं, बोन्स पे असर आ सकता है, आपकी किडनी पे असर आ सकता है, आपको विटामिन बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी हो सकती है, इसलिए। और फिर पेशेंट ठीक भी नहीं है खा के उसको, वो कहता है मैं ठीक ही नहीं हूँ सर, मैं खाने के बाद भी मुझे इतनी प्रॉब्लम होती है। तो मेरा कहना है कि साइकोसोमेटिक सिम्टम्स के लिए, साइकोसोमेटिक सिम्टम में एसिडिटी भी एक बहुत बड़ा सिम्टम है, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स भी एक बहुत बड़ा सिम्टम है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, कभी नोट करना कि अगर आप रात को नहीं नींद आई किसी दिन, अगले दिन आप पूरी रात अगर जागते रहे तो अगले दिन आपकी एफिशिएंसी कम हो जाती है, आपको भूख भी नहीं लगती और आपके पेट में भी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, आपकी एसिडिटी भी बढ़ जाती है जिससे नींद ना आए तो। तो मैंने ये अपने लेवल पे उन पेशेंट्स को ट्रीट करके देखा, एज ए साइकोसोमेटिक सिम्टम मान के चला उनको। अच्छा, कई स्ट्रेस की दवाइयाँ अलग अलग काम करती हैं, कुछ साइकोसोमेटिक सिम्टम पे ज़्यादा काम करती हैं, तो इसकी पर्टिकुलर दो तीन दवाइयाँ हैं जो इन पे ज़्यादा काम करती हैं। हाँ, जैसे तो मैं इनको मान के चलता हूँ, जैसे आईबीएस है उसी तरह से एसिडिटी भी है, उसी तरह से गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स भी है। हम लोग जीआरडी में रिफ्लक्स को कम करने की दवाइयाँ देते रहते हैं, लेकिन नहीं आराम आता है, सच बता रहा हूँ, थोड़े दिनों के लिए आराम पड़ता है, फिर शुरू हो जाती है। तो मेरा ये मानना है कि भाई अपना स्ट्रेस लेवल कम करो, ज़िंदगी में टारगेट उतने ही रखो जितने अचीव कर सकते हो। सपने देखना बुरी बात नहीं है, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा फालतू के सपने हर रोज़ और छोटी-छोटी बातों पे स्ट्रेस लेना शायद हम लोगों की एक आदत पड़ गई है। हम लोग ज़िंदगी में बहुत आगे बढ़ना चाहते हैं, भागना चाहते हैं, लेकिन भूल जाते हैं कि ज़िंदगी छोटी सी है भाई, है ना, छोटी सी ज़िंदगी है, क्या बोलूँ। तो आ, कहने का मतलब ये है कि लाइफ में अगर चाहते हो कि बीमारियों से बचें, इस तरह की प्रॉब्लम से बचें, टाइम पे सो, टाइम पे उठो, मोबाइल ज़्यादा देर यूज़ मत करो, सोने से पहले दो घंटा मोबाइल बंद कर दो और एडिक्शन अपने बंद करो। अगर आप दारू पियोगे तो एसिडिटी ठीक नहीं होगी, अगर आप तंबाकू खाओगे एसिडिटी ठीक नहीं होगी, पेट में प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी, तंबाकू गुटखा ये सब करोगे तो ये सब चीज़ें नहीं ठीक होने वाली हैं। ठीक है, पेन किलर खाते जा रहे हो हर रोज़, कहाँ से एसिड एसिड बनना ठीक हो जाएगा। तो ये भी देखें कि हमारे और कर्म कैसे हैं जो हमें ये प्रॉब्लम खड़ी करने में और ज़्यादा मदद कर रहे हैं। तो चलिए चलता हूँ, और अगर आपको भी कोई ऐसी समस्या है तो आप मुझे बताइएगा फ़ीस देके, और मैं आपकी प्रॉब्लम का समाधान करने की कोशिश करूँगा। बड़े लोगों की कर भी चुका हूँ, वीडियो भी बना चुका हूँ, और सच बता रहा हूँ, और ख़ुद भी आजमाया हुआ ये फार्मूला है। मुझे भी रहता, मुझे तो साली कोई ऐसी बीमारी नहीं है जो ना हुई हो, इसीलिए मैं बहुत परफेक्ट डॉक्टर हूँ, क्योंकि मरीज भी खुद ही हूँ, था, अभी भी हूँ यार, छोटी मोटी प्रॉब्लम तो लगी रहती है ज़िंदगी में, है ना। और चलते चलते एक गीत गुनगुना देता हूँ। <clears throat> क्या इसी से रिलेटेड है। थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है, ज़िंदगी फिर भी यहाँ खूबसूरत है, थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है। जी हाँ, थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है, बस मेरा हिट डायलॉग है। ज़्यादा तो हर एक को चाहिए, है ना, सपने हर एक को देखने का अधिकार भी है, लेकिन ऐसा ना हो कि उन सपनों के चक्कर में हम अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लें, और कर लेते हैं काफ़ी लोग, क्योंकि हेल्थ कहीं ही गुना पीछे छूट जाती है, सपने भागते रह जाते हैं, इंसान भागता रह जाता है, और फिर इस दुनिया से जाने का समय भी आ जाता है। क्या बोले तो शुक्रिया बाबू मोशाय, बाय।